मानेवर जाकी नाई जी को नमश्कार, मैं लालचंद आरी है, नायवास आरीय समझ मंदिल से, सबसे बहले मानेवर रोशन लाल जी से एक सवाल करना चाहता हूँ, स्वामी दयानन सरस्वती ने, जो अपनी जीवनी में लिखे, सत्तार प्रकास में, उसमें स्री किशन जी को य ये जाती पे, कि स्री किशन जी की ग्यारा हजार पत्नी आती है, किरपा आप समधान करें और इसका जबाब आप पुन लें इसे, कि इन्होंने जो इलजाम लगाया है, क्या वो सही है या गलत है, जवाब के लिए इन्शालला मैं हाजिरू इदर, सवाल मुझ से पूछा ज जवाब के बागि जवाब करना चाहते हैं, मैं और ने दे दूँगा इन्शालला, मैं भी तालब इल्म हूँ, अल्हम्दलिल्ला, सिर्फ कुरान का नए वेद का भी माबारत, रामायन, इन्शालला, पहले आपका सवाल जोगए इन्शालला, बाकी जो शंकरचारने का उसक में से रुपमन थी आंड भी रहां थी उसके बाद 16100 जब जंग के हालत के अंदर उनने 16100 से शादी की यह लिका है माह भारत के अंदर अनुशासन परव में मैं आपका हवाला दे रहा हूं किसी भी धर्म में किसी भी मजभ में जब आप तक्रीर करते हैं जवाब देते उसका हवाला होना चाहिए किताब से मैं कहता हूं या कोई स्वामी कहते है शंकरायचार कहते है उसकी वैल्इु जीरो है मैं कुछ कहता। इसलाम में उसकी वैल्यू जीरो है मैं हवाला दूँगा खुरान और सभी हदिस का तो मेरे तक्रीर में जितनी भी मैंने बात इसलाम के मुतालिक की उसका हवाला दी चैप्टर नंबर सुरे माइदा चैप्टर नंबर फैवरस नंबर वन या सही बुखारी वाइम नंबर होते हैं 16108 तो 16107 में उन्ने की वो जंग के हालत में जब कई लोग मारे गए तो उस हालत में तो यह इर्जाम ने हकीकत है अगर आप समझते हैं गलत है तो आपको मावारत में नहीं मानना चाहिए और जो लोग ने भी तक्रीर के में तक्रीर के बाद माशालला जब फंग रख की और कई लोग दोने कहां लाइला इलाम है रसुल इला जबने कहा कि में शायता लाइला इलाम्हां मुझत रसुल इलाहुंत mater सूल लग के जो कह रहे है शंकर अचारिया वो मुसल्मानों को बहलाने के लिए कह रही होंगे उनकी क्या नियती अजला वाला मैंने जानता मैं उनके नियत के उपर श्क नहीं कर सकता हूँ लेकिन क्युक्छा मैं तालिब इल्म हूं इसलाम और दिगर मजहिब खा मेरे दमाग में फवरां जो ऒो कह रहे थे कि ये एक कल्मा वेत का निचोड है पुराना का निचोड है जो और kryह रहे थे फवरां मेरे दमाग में वो शलोका याद आने लगे और शंकर चाहे रहे बिल्कुल सही कह रहे थे उनकी नियत क्या थी अल्ला возь्लम लेकिन विल्कुल सही कह रहे थे कि अगर आप हिंदू मभभभ की किताब पड़ेंगा उन्हें सही का कि हिंदू मभभ यह नाम जो हिंडू है यह विडश्श रजंत दिया अंग्रेज के जरिये और जो अरब लोगाई थे हिंदुस्तान में उन्हें नाम हिंदु दिया और आप इंसाइक्लोपीडा बिटैनिका में पड़ेंगे वाइम नमबर ट्विंटी रेफरेंस संबर 581 उसमे का गया है के हिंदु इस ग्रूप ऑफ बिलीज फॉप पीपल लिवें इंडि तो हिंदु इसम जो लवज है यह अंग्रेव ने दिया है सबसे उची किताब हिंदु जमेवेद और उपानिशद पुराना अगर आप पढ़ेंगे जंदों के उपनिशद अध्याइचे सेक्शन नमर टू श्लोका नमर एक उसमें लिखा गया एक कम एविधित्यम भगव श्लोका नमर 9 में नाचे से कशिज जनीदान चदीपा संस्क्रिट कोडिशन इसके मानी होते कि उस भगवान का कोई रब नहीं है ना कोई वालदे ने उसका नोए कोई पालने वाला है ना वाले देना वालदा है आगे आप पढ़ेंगे लिखावे श्लोका नमर उनीस में और सारे किताबों में से तो सबसे उपर किताबे जिस तरिक संक्रेचारे ने कहा वो है वेद और चार वेद है रिगवेद यजुर्वेद सामवेद और अथर्वावेद यजुर्वेद में लिखावा है अध्ये बत्यस चैप्र नमर थरी टू श्लोका नमर तीन वस नमर त प्रविशंती यह अंधात्म मिलें प्रविशंती मतलब अंदर जाना वो लोग अंदकार में जा रहे हैं जो लोग असंबूती की पूजा करते आसंबूती मतलब कुद्रती चीजे हवा आग पानी जो लोग कुद्रती चीजे की पूजा करते हैं वो अंदकार में जा रहे हैं और आगेश लोका कहता है कि वो लोग और गैर अंदकार में जा रहे हैं जो लोग संभूती की पूजा करते हैं संभूती मतलब बनाई हुई चीजे मतलब टेबल चैर गाड़ी बुथ ये जो बनाई हुई चीजे है उसके अगर पूजा कर रहे है तो और अंदकान में जा रहे है और आप पड़ेंगे रिगवेद चारों वेदों से सबसे उचा वेदे रिगवेद में लिखा हुआ है जिल्द नंबर एक, बुक नंबर एक, किताब नंबर एक, हिम नंबर 164, श्लोका नंबर 46, एक कमसत विप्रवहुदा वदानते, जिसके मानिये सच एक है, सच्चा एक है, भगवान एक है, और संत लोग भगवान को मुक्तलिफ नामों से पुकारते हैं, लेकिन भगवान एक और जो उन्ने संस्क्रित में श्लोक पड़ी वह आधी श्लोक थी पुरी स्लोक में पुछ ओंगाँ इन्शालह पूस्त chiefs कुमभान यिनारन यो Fifth रहां नहीं है नहीं है जरा भी नहीं है ये पूरा ब्रहम्मा सुत्रा है वक्त की किल्ट के वज़े से उनने आदे पड़ा और मुझे इसा लग रहा था जैसे कि उनने मेरी एक तक्रीर सुनी जिसका मुज़ु है इसलारिटी बिट्वीन हिंदूइजम एन इसलाम हिंदूइजम और इसलाम में यक्सानियत ये हो गया पहले पार कलमा का ला इलहा इल्ला ना कोई माबूद ए अल्ला के सिवा अब दूसरे पार थे मुम्मद स्ल्लाव सल्लम मुम्मद रसूल रसूले और अगर आप पढ़ेंगे इसके उपर एक तक्रीम है दी है सिर्फ मुम्मद स्ल्लाव सल्लम के बारे में जिकर जिकर मुझाइब के किताबों में खुसान हिंदूइजम के और अगर आप पढ़ेंगे पुराना का जिकर क्या है और भुष पुराना में पर्वथरी, खंड त्री, अधै थ्री श्लोका स्थाइफ टूएट उसमें लिखावा है कि एक मलेच्च आएंगा मलेच्च आएंगा मलेच्च्च मतलब फॉरिनर भार का कोई शक्ष आएंगा उसका नाम होंगा मोहमद वो अपने साथियों के साथ आएगा जिसका मतलब सावियों के साथ और वो लोग को सही दिशा दिखाएगा और राजा भोज उनको इज़त देंगे आगे पड़ेंगे हैं भविशे पुराना परवत्री खंडत्री अदेत्री श्लोका 10 से लेके 27 तक उसमें लिखा हुआ है कि ये शक्स आर ये धर्म को फैलाएंगा सच्चा धर्म को फैलाएंगा और इस शक्स के मानने वाले दाड़ी उगाएंगे सिर्फ पे शेंडी नहीं रखेंगे लोग को नमास के लिए बुलाएंगे एक इनकिलाब दुनिया में लेके आएंगे गोश्ट खाएंगे लिकिन शक्चा ये पहलाएंगे उनका नाम हैं मुसलमाट ऐसे कैई मुम्न सälौल्छ अजिकर भविशय पुराना में हैं रिग्वेद में हैं सामविद में हैं अधर्वाविद में हैं और खुसूस अगर पढ़ेंगे पुराना में भी है इसका नाम ए कलकी पूराना और कल की पुराना अगर आप पढ़ेंगे अधियाई दो चैप्र नमबर टू वर्स नमबर फॉर फॉर फाइव सेवन लेवन और फिफ्टीन जिसका भागवत पुराना में भी जिकर है वाइब नमबर टू वर्स नमबर एटीन और टूनिफाइव अठ्रा से पच्चीज तक जिसमें कल की पुराना का जिकर है कल जुग में एक शक्स आएंगे जिसका नाम है कल की उनके वालदा का नाम सुमती और वालद का नाम विश्णु यास सुमती के मानी अमन अमन करने वाली और हम जानते हैं कि हमारे पेगंबर आखरी पेगंबर मुमस नम के वालदा का नाम तामना इसका मतलब अमन फैलाने वाले और विश्टु यास मतलब भगवान की अबादत करने वाला और हम जानते हैं मुम्मत स्लिब्स लिए वालिद का अब अब्दुल्ला था इस तरीके से मुम्मत स्लिब्स के आने का जिखर कलकी पुराना में है और भागवत पुराना में भी है तो इस बुनियाद पर ये पुरी तक्रीर कर सकता हूं है दो घंटे के लिए चार घंटे के लिए सिर्फ मुम्मत स्लिब्स का जिकर हिंदू मजाइब के किताबों में अभी वक्त नहीं है लेकिन ये दोनों जोड़ के जो शंकर चाहरा है ने बिलकुँ सही कहा ला इल्हा इल्ला मुहम्मद रसूल ल्ला के निचोड़े का ना कोई माबूद ए अल्ला के सिवा और मुहमद अल्ला सुल्ण के पेगंबर है लेकिन आखरी में हमारे मौतरम श्यब शुएब सहब ने खाँ लेकिन मुकमल जिस तरीगे से ँनके वयद के अंदर कलकी पुराना में एक शक्स आएंगे जो आपको सीधी रास्ता दिखाएंगे ऑँ जिजगेर कलकी के बारे में जो जिजगेर फ्हमस лиш ile सलम के बारे में और उन्हें इस्लाम की किताबे फड़ी पड़े अलहमालालाला, आर इंशाललाला, मैं भी दोपा सुम्ह, निस्था लगवारे भाराइव, प TAल के अल्हद्च रिंदे, तो जो भी सवाल का जवाब है अलहम्दलिल्ला किताबों के हवाले से होना चाहिए वो सभी जवाब है